टीम इंडिया के पूर्व सलामी बल्लेबाज गौतम गंभीर अक्सर ही अपने किसी न किसी बयान की वजह से सुर्खियों में बने रहते हैं। या यूं कहें तो गलत नहीं होगा कि गौतम गंभीर को अब विवादों को पैदा करने में मज़ा आता है। गौतम गंभीर अक्सर ही अपने बयानों से टीम इंडिया के पूर्व कप्तान महेंदर सिंग, धोनी और विराट कोहली को ट्रोल करते हैं। ऐसा कोई मौका नहीं जब गौतम गंभीर इन दोनों ही प्लेयर्स की बुराई न करे। हाल ही में एक ऐसा वाक्या देखने को मिला है, जिसके अंदर गौतम गंभीर ने टीम इंडिया के पूर्व कप्तान महेंदर सिंग धोनी की आलोचना की है और इसके अलावा उन्होंने T20 विश्व कप को भी टुकका बताया है। गौतम गंभीर के इस बयान के बाद से सोशल मीडिया पर उन्हें जम कर ट्रोल होना पड़ रहा है। दोस्तों गौतम गंभीर के इस बयान के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं।